नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Tayari Karlo चैनल में एक बार फिर से। दोस्तों हम यहाँ पे Short Video लेकर आए हैं जिसमें हम देखेंगे हिंदी का प्रथम कवि कौन है। तो अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग कवि को हिंदी का प्रथम कवि माना है, तो यही चीज़ देखेंगे। और दोस्तों अगर आपने अभी तक पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप चैनल के PlayList में जाकर TGT, PGT, UGC NET बहुत सारी वहाँ पे PlayList दी हुई हैं, उनमें जाकर आप वीडियोस देख सकते हैं, प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। विभिन्न इतिहासकारों के अनुसार हिंदी का पहला कवि कौन है? तो सबसे पहले आता है राहुल सांकृत्यायन का नाम। इनके अनुसार सरहपाद को हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है। सरहपाद का समय इन्होंने माना है 769 ईस्वी। फिर है शिव सिंह सेंगर के अनुसार ये पुष्प या पुंड को 10वीं शताब्दी का मानते हैं और पुष्प या पुंड को ही ये क्या कहते हैं, प्रथम कवि की संज्ञा देते हैं, प्रथम कवि मानते हैं। उसके बाद हैं गणपति चंद्रगुप्त जी। इनके अनुसार शालिभद्र सूरी प्रथम कवि कहलाते हैं, जिनका समय इन्होंने निर्धारित किया है 1184 ईस्वी। इसके बाद नीचे दिया हुआ है डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार इन्होंने स्वयंभू को प्रथम कवि माना है और स्वयंभू का इन्होंने समय निर्धारित किया है 693 ईस्वी। वहीं अगर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की बात करें तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार अब्दुल रहमान प्रथम कवि माने जाते हैं और इन्होंने अब्दुल रहमान का समय 13वीं शताब्दी के लगभग निर्धारित किया है। बच्चन सिंह को देखते हैं तो बच्चन सिंह के अनुसार गण विद्यापति प्रथम कवि माने जाते हैं और इन्होंने विद्यापति का जो समय माना है वो माना है 15वीं शताब्दी। वहीं अगर चंद्रधर शर्मा गुलेरी की बात करें तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी के अनुसार चंद्रधर शर्मा ने राजा मुंज को प्रथम कवि माना है और राजा मुंज का इन्होंने समय निर्धारित किया है 993 ईस्वी। वहीं अगर सर्वमान्य मत माने जाने वाले और क्या कहते हैं कि रामचंद्र शुक्ल के अनुसार, क्योंकि रामचंद्र शुक्ल की बात सब लोग बहुत मानते हैं, पर इसमें प्रथम कवि में नहीं माना गया है क्योंकि प्रथम सभी कवि माना गया है सरहपाद को। ठीक है, रामचंद्र शुक्ल के अनुसार राजा मुंज व भोज को इन्होंने प्रथम कवि माना है और उनका समय निर्धारित किया है 993 ईस्वी। तो दोस्तों जो सर्वमान्य मत है वो देख लेते हैं। सर्वमान्य रूप में राहुल सांकृत्यायन जी द्वारा स्वीकृत सिद्ध कवि सरहपा या सरहपाद को, सरहपा या दोनों नाम एक ही है, को ही हिंदी का सर्वप्रथम कवि माना जाता है। और सरहपाद को प्रथम कवि किसने माना है? सरहपाद को प्रथम कवि माना है राहुल सांकृत्यायन को। और सर्वमान्य मत भी यही है कि सरहपा या सरहपाद हिंदी का प्रथम कवि हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन आता है, अगर किसी आचार्य के थ्रू पूछता है तो यहाँ पे आचार्यों के नाम दिए हुए हैं, आप उनके नाम बताइएगा। लेकिन अगर पूछता है प्रथम कवि और कुछ, कुछ नहीं पूछता है तो वहाँ पे आपका ऑप्शन होगा सरहपाद।
ठीक है, तो चलिए दोस्तों, ये थी हमारी आज की Short Video. मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने, लाइक, शेयर करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।